आज ये डाउनलोड करें SkyMet Mobile App, पूछे मौसम का हाल अपनी पसंदीदा भाषा में और रहे बाकियों से एक कदम आगे नमस्ते दोस्तों मेरा नाम महेश पलावत है, आप सबका स्वाधत है SkyMet Weather के 4 सितंबर के Weather Blatement मांसूम अपनी चाल चल रहा है, बहुत अच्छी चाल चल रहा है, लेकिन अभी भी कुछ इलाके मुसलाधार बारिश देख रहे हैं, बारिश से परेशान हैं, फसले तबाह हो रही हैं और कुछ इलाके सूखे की हालात में बने हुए हैं जैसे कि आपका पंजाब हो गया हर्याणा उत्तर प्रदेश बिहार जारकंड बेश्ट वंगाल और उत्तरी उडिसा ये सारे इलाके सूखे पड़े हैं लेकिन राजस्तान में अच्छे बारिश होई है गुजरात में जुलाई और अगस्त सबसे जादा बारिश वाला महिना होता है 28 cm के आसपास जुलाई में बारिश होती है अगस्त 25 cm के आसपास होती है 16.7 cm यानि कम हो जाती है बारिश जो होती है आपके सप्टेंबर में और 16.5 cm के आसपास जून में जून और सप्टेंबर में कम होती है और बीच वाले जो महीने हैं वो सबसे जारा बारिश वाले होते हैं। पहुंचने में टाइम लगता है तो जून में धीरे धीरे बारिश पहले यहां पर बढ़ती है यहां पर बढ़ती है इस तरह से बढ़ती है और फिर आगे बढ़ती है तो क्या होता है कि उसका कारण यह है कि यह जो मांसून है वो जून में पूरी बारिश नहीं दे पाता क् पहुंच पाता है और जूल के आखिर में जाकर के पूरे भारत को गवर करता है इसलिए बारिश कम होती है और सितनबर में क्या होता है कि जो अभी क्या होता है कि 17 सितंबर से जो मांसून है यहां से विड्रो होना सुरू हो जाता है पश्मी राजिस्तान से और 15 अक्टूबर तक यह पूरे जगे से विड्रो हो जाता है तो अगर आधे महीने में ही अगर विड्रो होना सुरू हो जाएगा तो नेचरल है कि कम हो जाती है यहि कारण है कि सितंबर में और जून में बारिश कम होती है और बाकी जिते भी वह हैं जुलाई और अगरस में काफ़ जован जुलाई सबसे आदा बारिश वाला महिना माना जाता है अब जो बारिश की गत्विद्या हम देख रहे हैं पिछले कुछ सालों से यहां से यह जो इलाके है यह सेंट्रल इंडिया का जो हिस्सा है यहां पर राजस्तान के जो पूर्वी है और दक्षणी है और दक्षणी है गुजरात के गई लाके हैं अम्मद्य प्रदेश चाथिस गड़ ओडिसा के दक्षणी लाके बीदर्व मराट वाड़ा यह जो इलाके और उत्रिया अंद्रप्रदेश यहां पर जो बारिश की अद्विद्या जाला हो रही है जबकि पहले जो हमारा यह जो उत्तर महारत ह यहां पर भी बहुत अच्छी बारिश हुआ करती थी और यह 80s की बात है जब हम चोटे थे क्योंकि मेरी उमर तो काफी जाला है तो में 80s में स्कूल में पढ़ता था तो उस समय देखता था कि यहां पर जो बारिश है हमारे दिल्ली वागरा में रहते थे जहां पर भी हमा होते थी कि क्या होता था कि द्रहा होती है आप दी भी तो यह दिर वीद्व हो जाती है अगर वह बाहर जान में चले तो क्या है कि उन्हें मालूम है कि बारिश हो यह एक गंटे देड़ गंटे में खतम हो जाएगी उसके बार हम जा सकते हैं तो यह जो चेंजे जाए हैं यह एक climate change का असर है और उपर से जो low pressure area यहां पर बनते थे पहले क्या होता है कि यहां पर बनते थे और यह access of monsoon तरफ इस तरह से आगे जाते थी और यह low pressure area इसी के साथ साथ आगे बढ़ते थे यानि कि यह उत्तर पश्चिम दिसा में आगे बढ़ते थे तो इसका असर क्या होता है उडिसा जहार इखंड कभी बिहार उत्तर प्रदेश पंजाब अर्याना और यह दिल्ली वगएरा पर दिखाई देता था लेकिन अब क कभी जाते हैं, कभी वेस्ट में चले जाते हैं तो इनका जो रूट है वो इस तरह से हैं तो अब बढ़त को बारिष ज्यादा मिल रही है तो यह उत्तर भारत लगवाक सूखा रह जाता है तो यह जो प्लायमेड चेंज के कारणल मानसूल का सिफ्ट हुआ है यह भी एक ब परकपंडे वाला है अब देखिए मैं जल्दे अल्दे अब ज्यादा टाइम ले लिया लो प्रेशर एरिया आगे आ जाएगा यह यहां पर आ जाएगा या अल्रेडी आ चुका है समझ लीजिए कि उत्री गुजरात और राइस्तान के आसपास एक नया लो प्रेशर एजा ब प्रदेश के इलाकों में और बिहार के कुछ इलाकों में बारिशी गत्मिया असुरू हो सकती है तो यह एक अच्छा इंडिकेशन दिखाई दे रहा है अगर हम मॉडल देखें तो आप देखें कि यह आप देखिए कि जो उत्तर प्रदेश के कई लाके हैं हिमाचल है उत् प्रविजिले यह जैसे के अम्माला यम्नानगर कुर्षेतर करनाल पानीपत सोनीपत रोहता के जजजर प्रिवारी गुर्गुराम फरीदाबाद लूह पलवाल यह जो इलाके हैं और दिल्ली एंसियार में बारिश की सम्भाबना दिखाई दे रही है अब अगर उत्तर प तो बिहार के जो तरायवाले लाके यहां पर बारिश होगी और आगे वी यह वह घुन की अगर देखा जाए यहां पर बारिश कम रहीघी बाकी अलाकों में खंड वाषा, रहने की संबबना दिखाई देरही है, बिहार के जो उत्तरी इलाके हैं, यहां पर बारिश की रत्वीनिया आपको दिखाई देती रहेंगे, यह जो है, आपका चंपारन है, और गोपाल गंज है, मजभर पूर, सितामबडी शिहोर मदुबनी दर्मंगा समस्तिपूर सहर साम मारेपुरा पूर्णिया अरेरिया कि संगंज सुपॉल और यह जो अलाके हैं यहां पर पुड़ी अच्छी बारिश हो जागी बाकी लगबग साफ रहेंगे बहुत ज्यादा वेदर एक्टिविटी की संबावन हलके भूके बढ़ेंगे लेकिन उपेवाले पश्ची मंगाल की बात करें तो यहां पर एक रफ जो बनी हुए है उसका असर आपको दिखाई देने वाला है और यहां पर जुटा आगया अगया उपेवाली पश्ची मंगाल में दाजलिंग कलिंपोंग कुश्पयार बगर हमना हमें नजार आ रहे हैं और उसी तरह से सिक्किम से लेकर के जो उत्तरी इलाके हैं जो से के असम है बेगाल है अरुणा चल परदेश नागा लेनी यहां पर अच्छी बारिश है मणिपुर मिजरम तुरपरा में बारिश कम रहेगी क्योंकि एक तरफ है जो उत्तर के वह से लेकर करके पूर उत्तर राज्जों तक जा रहे हैं उसका कारण से यह बारिश की अगजिश चलते हैं तो राज़स्तान के जो तो राजभी यहां पर तो रहने की संभावनाowed को तक दिखाई दे रहा है यह और तीक दीन जो पश्चमी लाका है वहां ठोड़ी कम होगी बारिश और जैसन मेर के पश्चमी लाकों में भी बारिश कम हो सकी है। बाकी लाकों में खंड वर्षा होने की चांसे चमिश्य दिखाई दे हैं। अब क्या होगा कि जो बारिशी अत्मिद्या है वो पूर्वी मद्य परदेश में एक वार फिर से सुरू हो जाएंगी लेकिन जो बीच वाले से वहां कम हो जाएगी यहां सतना रीवा सिद्य सिंग्रोली उमरिया सदोल दिंडोरी मांडला जवारपूर दमो यह सारे लाके फ बहुत जाना भारी बारिश आपको दिखाई नहीं देने वाली है उरिसा के लिए भी एक अच्छी ख़बर यही है कि उरिसा में अब जो बारिश है बहुत थोड़ी सी आपको कई लाकों में दिखाई दे जाएगी और यह कारण इसका यही रहेगा और खास करके फिर भी अ अब अगर और आगे चलते हैं हम और देखते हैं कि यह माराक्ष की बात करते हैं इससे पहले कि यह हाँ अगर महराष्ट की बात करते हैं तो महराष्ट में हम देखेंगे कि बारिश गत्विदिया केवल विधर्व में और उक्तरी मध्य महराष्टा में नंदूरबार धुले और जलगाओं में ज्यादा होंगी बाकि अमरावती नागपर और बंडारा गोंडिया वर्दा यह जो अलाके हैं बाकी अलाकों में बारिश कम हो जाएगी लेकिन अब क्या होगा कि जैसे ही लोग पेश्य दे दिया आ जाएगा तो यहां से हवाएं जो अरब सागर से तेज हो जाएंगी और मांसूल को यहां एक्टिव कर देंगी तो मुमई थाने दहानू कल्यान कि अब हम चलते हैं तो तैलंगाना की बात की लाके तो तैलंगाना के जादा तर इलाके अब एक वार्य बारिश देखेंगे यह आपका पांच और शे तारीक को भारि बारिश की सब्माबना है कई लाकों में दिखाई देगी आपको और अगर उत्तरी ठटें अंदर प्रो आपको थोड़ी सी कम दिखाई देंगी लेकिन अंधवान और निकोवार्दी सुम्मा भारी बारिश की सम्माबना हमें दिखाई दे रही है तो गुजरात रह गया तो गुजरात के हम बात करें तो जो सवरकांता, महिसाना, पाटन, इदार और अब्दाबाद, गांदीनगर ये जो इलाके हैं बड़ोतरा वगिरा में भारी बारिश के सब्माबना नजर आ रही है अब जो बारिश की अद्विदिया है वो सूरत, बल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर हर खबर पर रखें नजर